सभी को नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर आज के नए वीडियो के साथ। साथ ही आप सभी को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे आलोक धन्वा की लंबी कविता पतंग का तीसरा भाग, जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। कवि इस कविता में पतंग के माध्यम से बच्चों के मनोभावों को प्रकट करता है। साथ ही इस कविता में जिसका नाम पतंग है, यह कविता बिंब से भरपूर है। इस कविता में कई बिंबों का प्रयोग किया गया है, उनके बारे में हम इस कविता में पढ़ेंगे। सर्वप्रथम कवि कहता है, कवि इसमें वर्णन करते हुए कहता है कि सबसे तेज बौछार गई, सवेरा हुआ खरगोश की आँखों जैसा लाल सवेरा, शरद आया पुलों को पार करते हुए, अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, घंटी बजाते हुए जोर जोर से, चमकीले इशारे से बुलाते हुए। कवि अपना भाव प्रकट करते हुए कहता है कि सबसे तेज बौछार गई, सबसे तेज बौछार यानी सबसे अधिक तेज वर्षा जो है वो भादो महीने में होती है। तो भादो महीना जो है वो बीत गया है तथा बारिश का मौसम गुजर गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यह इसमें गति दृश्य बिंब है, इसके अंदर गति दृश्य बिंब, बिंब से तात्पर्य होता है, बिंब से तात्पर्य होता है मूर्त रूप प्रदान करता, अंग्रेजी में कहते हैं इमेज। काव्य में बिंब वह शब्द चित्र है, यानी एक प्रकार का वह शब्द चित्र माना जाता है जो कल्पना द्वारा इंद्रियों के अनुभव के आधार पर निर्मित होते हैं। यानी कवि अपनी कल्पना के माध्यम से इंद्रियों के अनुभव को शब्द चित्र के माध्यम से जब प्रकट करता है तो वह बिंब कहलाता है। तो इस पहली पंक्ति में जिसमें कवि कहता है कि सबसे तेज बौछार गई भादो गया, यानी अर्थात बरसात का मौसम गया और भादो महीने में जो तीव्र वर्षा होती है वह भी चली गई है। उसके पश्चात सवेरा हुआ, यानी वर्षा ऋतु गुजर गई, फिर सवेरा हुआ, खरगोश की लाल आंखों जैसा सवेरा, खरगोश की लाल लाल आंखों के समान जब वर्षा ऋतु जाने के बाद आसमान खुला हो जाता है तो आसमान एकदम साफ नजर आता है। तो जैसा लग रहा है जैसे आंखों, खरगोश की आंखों के समान लाल लाल सवेरा हुआ हो। शरद आया पुलों को पार करते हुए, शरद ऋतु आती है, यानी वर्षा ऋतु जाने के बाद शरद ऋतु जो है उसका आगमन होता है और ऐसा लग रहा है मानो वह पुलों को पार करते हुए आता है। तो इस पंक्ति में रूपक अलंकार है। साथ ही इसमें अपन देखेंगे कि दूसरी पंक्ति में जब आया है कि सवेरा हुआ, अब यहाँ पर दृश्य बिंब है, यानी ऐसा लगता है जैसे कवि किसी दृश्य का वर्णन कर रहा है जिसमें नया सवेरा हुआ हो, तो यहाँ पर दृश्य बिंब का प्रयोग किया गया है। फिर आगे अपन देखते हैं तीसरी पंक्ति में कि खरगोश की आँखों जैसा लाल सवेरा, इसमें अगर देखेंगे तो यह चाक्षुक बिंब है। यहाँ पर कौन सा बिंब है? चाक्षुक बिंब। चाक्षुक बिंब का जो है वो भाव यहाँ नजर आता है। उसके पश्चात अगर हम आगे देखेंगे तो शरद आया पुलों को पार करते हुए, शरद आया पुलों को पार करते हुए, तो इसमें भी आप देखेंगे गति दृश्य बिंब है, यानी शरद आया तो इस प्रकार से जैसे गति है पुलों को पार करते हुए और पुलों को जैसे पार करते हुए वह आता है, तो इसमें गति दृश्य बिंब है। यहाँ गति दृश्य बिंब का प्रयोग जो है वो किया गया है। कवि आगे वर्णन करते हुए कहता है, कवि आगे कहता है कि शरद ऋतु का जब आगमन होता है तो चारों ओर एक प्रकार का उल्लास, एक प्रकार की उमंग और एक प्रकार का उत्साह जो है वो चारों ओर फैल जाता है। ऐसा लग रहा है मानो जैसे कोई उत्साह से भरा हुआ बालक पुलों को पार करते हुए आ रहा है। साथ ही कवि ये भी कहता है कि अपनी चमकीली साइकिल को तेज चलाते हुए, इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर कवि अपनी नई चमकीली साइकिल को तेज करते हुए, अर्थात यहाँ कवि यह भाव कहता है कि जैसे कोई बच्चा अपनी साइकिल को तेज गति से, यानी तेज गति से चलाते चलाते जोर जोर से घंटियों को बजाते हुए, घंटी बजाते हुए, जोर जोर से घंटियों को बजाते हुए अपने मित्रों को चमकीले इशारे से बुलाते हुए वह आगे बढ़ रहा है और सभी को अपनी ओर आकर्षित करता है। इसका तात्पर्य है कि शरद ऋतु आने के बाद चारों ओर का वातावरण बड़ा ही खुशहाल हो जाता है, एक प्रकार का उल्लास जो है वो चारों ओर फैल जाता है, सब और धूप की चमक फैल जाती है, बच्चों के मधुर कर्ण कर्णप्रिय स्वर हैं वो सुनाई देते हैं, खेलने, बच्चों के खेलने का शोर और उनके द्वारा किए गए इशारे और उनके द्वारा जो पतंगबाजी की गई है उस पतंगबाजी का माहौल पूरा ही खुशनुमा हो जाता है। इसमें आप देखेंगे तो घंटी बजाते हुए जोर जोर से इसमें श्रव्य बिंब है, यानी घंटियों की आवाज़ जो है वो कवि एक प्रकार की कल्पना करता है कि जैसे घंटियों की आवाज़ सुनाई दे रही है। फिर आगे देखते हैं चमकीले इशारों से बुलाते हुए, चमकीले इशारों में अगर देखेंगे तो इसमें भी गति चाक्षुक बिंब है, यानी इसमें गति भी है और साथ साथ में चाक्षुक बिंब भी है, जो जैसे हमारे सामने सारी घटनाएँ घटित हो रही हो।
कवि आगे वर्णन करते हुए कहता है कि पतंग उड़ाने वाले बच्चों का झुंड को चमकीले इशारों से बुलाते हुए और आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए कि पतंग ऊपर उठ सकें। यानी बच्चे जब शरद ऋतु रूपी बालक ने आसमान को बहुत ही एकदम स्वच्छ बना दिया है और एकदम मुलायम बना दिया है, और साथ ही कवि यह कहता है कि पतंग ऊपर उठ सके। अब आसमान भी इतना साफ हो गया है कि आसमान के ऊपर पतंग जो है वो आ, आसानी से ऊपर उठ सके, इसलिए मौसम भी बिल्कुल साफ हो गया है ताकि आसानी से यह पतंग जो है वो आसमान में उड़ सके और बच्चे जो है वो उस पतंग के, के माध्यम से इस आसमान की ऊंचाइयों को नापने का प्रयत्न कर सके। कवि कहता है कि दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज उड़ सके। आसमान साफ है तो दुनिया की सबसे हल्की और रंग बिरंगी यह चीज जो पतंग है वह आसानी से उड़ सके। दुनिया का सबसे पतला कागज उड़ सके, यानी पतंग के रूप में जो दुनिया का सबसे पतला कागज होता है वह आसानी से उड़ सके, इस प्रकार का भाव कहता है। बांस की सबसे पतली कमानी उड़ सके, उस कागज, पतले कागज पर बांस की पतली पतली जो टहनियाँ होती हैं, खपच्चियाँ होती हैं, वह उसके ऊपर लगाई जाती हैं और वह पतंग जो है उसके माध्यम से वह ऊपर उठती है। फिर शुरू होती है कि शुरू हो सके सीटियों की किलकारियाँ और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया। जब बच्चे इस प्रकार से पतंग उड़ाना प्रारंभ करते हैं तो पूरा आसमान रंग बिरंगा हो जाता है। सारे बच्चे सीटियाँ मार मार करके और किलकारियों के माध्यम से आसमान को गुंजायमान कर देते हैं और सारे के सारे पतंग जो आसमान में उड़ते नजर आते हैं वो इस प्रकार से लगते हैं कि जैसे कोई बच्चों की किलकारियाँ जब इस प्रकार से गूंजती हैं और चारों ओर वातावरण जो है वो खुशनुमा हो जाता है और सारे रंग बिरंगी पतंगे जो आसमान में उड़ती हैं वो तितलियों की भांति नजर आती हैं। कवि आगे कहता है कि जन्म से ही वे अपने साथ अपना कोमल शरीर लेकर के इस धरती पर आते हैं। जन्म से ही वे अपने साथ लाते कपास, यानी कपास जिस प्रकार से मुलायम होता है, एक प्रकार से नाजुक होता है, वैसे ही बच्चों का शरीर भी नाजुक और मुलायम होता है। तब उनको किसी प्रकार की कोई चोट नहीं लगती है। जैसे कपास को किसी प्रकार से भी फेंका जाए तो उसके किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता। ऐसे ही बच्चे भी उसी पर कोमल कपास के समान कोमल होते हैं, मुलायम होते हैं, जो हर प्रकार की चोट को सहन कर जाते हैं। और इस प्रकार से बच्चे जब कपास के समान मुलायम होते हैं तो पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों पर, क्योंकि उनके पैर तो बेचैन होते हैं कि कितनी जल्दी वो अपनी पतंग को उड़ाए और उस पतंग के पीछे भागते भागते जब वे दौड़ते हैं बेसुध यानी बिना सुध बुध के तो छतों को भी नरम बनाते हैं। तो ऐसा लगता है मानो सारी छत जिसके ऊपर बच्चे पतंग उड़ाते हैं वो पूरी तरह से नरम हो गई हो, एकदम किसी प्रकार से बच्चों को कोई नुकसान नहीं हो रहा हो। और जब बच्चे उन छतों पर दौड़ते हैं तो दिशाओं में को मृदंग की तरह बजाते हैं, यानी ऐसा लगता है जैसे बच्चे मृदंग की भांति जो है, मानो मृदंग की ध्वनि जो है। तो यहाँ पर भी रूपक अलंकार हैं। यहाँ आगे देखेंगे रूपक अलंकार हैं। जब वे पेंग भरते हैं, अर्थात वह जब झूलते हुए चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, जब वे पेंग भरते हुए चले आते हैं डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर। अब बच्चे जब छतों पर इस प्रकार से भागते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वो झूल रहे हैं, और छत के किनारे पर जब आ, आकर के जब इस प्रकार से अपने लचीले वेग के साथ जब वे अक्सर गिरने वाले होते हैं या गिरने का भाव होता है, तब गिर करके बच जाते हैं। कई बार गिरते गिरते बच जाते हैं, तो जैसे टहनी के समान लग रहे हैं, जैसे एक वृक्ष की टहनी किस प्रकार से झूलती है, वैसे ही उस छत की टहनी जो है वो नजर आती है। आगे कवि कहता है कि डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर छतों के खतरनाक किनारों तक उस समय गिरते से बचाता है उन्हें सिर्फ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत। यानी जब बच्चे खतरनाक किनारों तक पहुँच जाते हैं, उन खतरनाक किनारों पर जहाँ से वो गिर सकते हैं, उस समय उन्हें केवल उनका रोमांचित शरीर ही बचाता है, जिससे एक प्रकार का संगीत निकलता है। वह संगीत ही उन बच्चों को एक लय के साथ में आगे बढ़ाता है और इस प्रकार से खतरनाक किनारों से बचने के लिए अवसर प्रदान करता है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयां उन्हें थाम लेती हैं और साथ ही जो पतंग आसमान में उड़ रही हैं उनकी ऊंचाइयों ऊंचाइयां भी उन बच्चे को एक प्रकार से थाम लेती हैं, बचा लेती हैं। और उनको बचाने के लिए महज एक धागे के सहारे, महज एक धागे के सहारे पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं। यानी एक पतले के धागे के साथ पतंग तो आसमान में उड़ती हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है मानो बच्चे भी उन पतंग के साथ साथ आसमान में उड़ रहे हैं, अपने रंध्रों के सहारे, अपने रंध्रों के सहारे वह आसमान में उड़ अपने शरीर से निकलने वाले उस संगीत के रों से, यानी अपने शरीर के रों से निकलने वाले उस संगीत के सहारे ऐसा लग रहा है कि बच्चे भी आसमान में उड़ रहे हैं।
आगे कवि कहता है कि अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से और बच जाते हैं तब तो कई बार बच्चे गिरने को होते हैं परंतु गिरते नहीं हैं और उनका उत्साह उन्हें बचा लेता है। और जब वह एक बार गिरते गिरते बच जाते हैं तब तो और भी निडर होकर सुनहरे सुनहले सूरज के सामने, यानी उसके बाद तो बच्चे भी पूरी तरह से निडर हो जाते हैं, यानी उनके मन से भय जो है वो पूरी तरह से गायब हो जाता है। और इस प्रकार से जब उनका भय गायब हो जाता है तो वह निडर होकर के इस सुनहले सूरज के सामने, इस सुनहले सूरज के सामने निडर होकर के खड़े हो जाते हैं। पृथ्वी और भी तेज घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, यानी उनके पैरों की गति और भी बढ़ जाती है। कवि इसके माध्यम से यही कहता है कि जब बच्चे पतंग के माध्यम से स्वयं भी आसमान में उड़ता है तो वह अपनी कल्पनाओं को पूरा करता है, अपनी इच्छाओं को पूरा करना है। उस आसमान की सीमा को वह नापना चाहता है जिसकी कोई सीमा नहीं है। उस अनंत आसमान में वह उस पतंग के पतंग के माध्यम से या पतंग के साथ स्वयं भी आसमान में उड़ता फिरता है। तो इस प्रकार से कवि जो है वो पतंग के माध्यम से एक बच्चे के मन का उल्लास, एक प्रकार का जो आनंद है वह इस कविता में प्रकट करता है। इस कविता में कवि ने खड़ी बोली भाषा का प्रयोग किया गया है। मुक्तक छंद में यह लिखी गई रचना है, यानी इसकी जो रचना है यह मुक्तक रचना है। साथ ही साथ कवि ने इस कविता के अंदर रूपक अलंकार का प्रयोग किया है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग किया है और उपमा अलंकार का भी प्रयोग किया है। तो इस प्रकार से यह कवि अपनी कविता के माध्यम से, पतंग कविता के माध्यम से, जो एक लंबी कविता है, हम सबके सामने यह बच्चों का भाव जो है वह प्रकट करते हैं। इस कविता में विशेष रूप से जो है, जो शिल्प सौंदर्य है वह है इसके बिंब विधान, यानी इसका जो महत्वपूर्ण बिंब विधान है वह बिंब विधान ही इस कविता का महत्वपूर्ण भाग है जो कवि ने इसके माध्यम से हमें प्रकट किया है। धन्यवाद।